तो आज मैं आपको बताऊंगा कि zerodha coin app में mutual fund जो बाई करते हो उसको कैसे अपने बैंक में आप विड्रॉ कर सकते हो। zerodha coin app में किसी भी कंपनी का बैंक का आप mutual fund बाई कर सकते हो, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर आप उसको अपने बैंक में विड्रॉ कर सकते हो या रिडीम कर सकते हो या फिर उसको सेल कर सकते हो, सब एक ही बात होता है। क्या उसके स्टेप्स हैं उसको फॉलो करना है। सबसे पहले हम zerodha coin के ऐप जो है उसको यहाँ पर ओपन कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आए। पहले हमको यहाँ पर zerodha ऐप को ओपन करना है, coin app को, और उसके बाद जो आपने पिन जनरेट किया था अकाउंट बनाते समय वो पिन डालना है आपको यहाँ पर, या फिर आप गूगल ऑथेंटिकेटर से भी डाल डाल सकते हो पिन। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा, सारा इन्वेस्टमेंट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आपको क्या करना है, रिडीम करने के लिए इन्वेस्टमेंट के अंदर में क्लिक करना है। जितने भी इन्वेस्टमेंट किए हैं, जितने भी mutual fund में आपने इन्वेस्टमेंट किया है वो सारा दिखाई देगा। जैसे कि H D F C corporate bond fund यहाँ किया गया है और यहाँ पर S B I corporate bond fund में इन्वेस्टमेंट किया गया था दो लाख और छः लाख का टोटल इन्वेस्टमेंट लगभग आठ लाख है। अभी लगता है नया नया इन्वेस्टमेंट है तो आपका इस तरह से प्रॉफिट दिखा रहा है। तो मान लीजिए कि S B I corporate bond fund से आपको पैसा विड्रॉ करना है बैंक में, तो आप इसके ऊपर में क्लिक कीजिएगा। जब आप क्लिक करोगे तो S B I corporate bond fund से रिलेटेड आपका सारा डिटेल दिखाई देगा, जितना भी इन्वेस्टमेंट है उसका कितना वैल्यू है, कितना प्रॉफिट हुआ है, ये सब दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पर। एवरेज उसका एन ए वी वैल्यू क्या है, बारह पॉइंट टू फोर एक यूनिट का प्राइस है, आपके पास जितना यूनिट है वो दिखाई देगा। ठीक है, अब आपको रिडीम करना है तो ये तीन बिंदु है, इसके ऊपर में आपको क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो आपको रिडीम का ऑप्शन यहाँ मिल जाएगा। इस रिडीम के ऑप्शन के ऊपर में आपको क्लिक करना है। बाय डिफ़ॉल्ट इस तरह से स्क्रीन आएगा, आपका सारा यूनिट जो है यहाँ पर सिलेक्टेड रहता है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि आप सारे यूनिट को ही आप विड्रॉ करोगे। अगर करना है तो रिडीम ऑल यूनिट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कम करना है इससे ज़्यादा तो आप इसमें मैनुअली टाइप करेंगे। ठीक है, मान लीजिए हम यहाँ पर 20 यूनिट हम विड्रॉ करना चाहते हैं तो हम 20 यूनिट को यहाँ पर मैनुअली टाइप करेंगे तो 20 यूनिट के बराबर जितना भी पैसा होगा वो यहाँ पर आपको दिखाएगा। दो सौ पैंतालीस रुपया लगभग दिखा रहा है, जो कि हमारे बैंक अकाउंट में आएगा। तो उससे रिलेटेड यहाँ दो वर्किंग डेज यहाँ पर आप देख सकते हो, दो वर्किंग डेज आपको लगेगा बैंक अकाउंट में आने में। रिडीम ऑप्शन को यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इस तरह का मैसेज आएगा, आपको रिडीम को फिर से क्लिक कर देना है, आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। इसको देखने के लिए हमको बैक में जाना होगा, बैक बटन को क्लिक करके, और उसके बाद यहाँ ऑर्डर जो है आप देख सकते हो, ऑर्डर में क्लिक करना है आपको। ऑर्डर में क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि 20 यूनिट का ऑर्डर प्लेस हो चुका है। यह जल्द ही दो वर्किंग, दो वर्किंग डेज में जो है आपका ये आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। ठीक है, आप चाहो तो इसको क्लिक करके डिलीट का ऑप्शन है तो इसको डिलीट भी कर सकते हो अगर आपको पैसा नहीं बैंक अकाउंट में मंगाना है।
ठीक है, अगर आप इसको छोड़ देंगे तो अभी ओपन है, कुछ देर के बाद ये प्रोसेसिंग हो जाएगा, जब आपके bank account में पैसा आ जाएगा तो ये प्रोसेस हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप जो है कोई भी फंड का पैसा जो है zerodha coin app में विड्रॉ कर सकते हो डायरेक्ट अपने bank account में। ठीक है, एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं सॉरी बताना चाहूँगा, आपको बताना जरूरी है कि zerodha coin में जैसे आपने इन्वेस्ट किया किया होता है तो zerodha में जो पैसा आप ऐड करते हो वो पैसा zerodha से ही कट जाता है। लेकिन मैं बार बार यहाँ बोल रहा हूँ bank account में आएगा पैसा, तो वो नहीं, ऐसा नहीं है, वो bank account में नहीं आता है, वो zerodha अकाउंट में आपका पैसा आ जाता है। zerodha में जब आपका पैसा आ जाएगा, मान लीजिए दो सौ पैंतालीस रुपये यहाँ पर आ गया आपके zerodha में अकाउंट में, ठीक है, तो उसके बाद चाहो तो आप उस पैसा को अपने bank account में डायरेक्ट zerodha से मंगा सकते हो। तो मैं जो बार बार बोल रहा हूँ bank account में आ जाएगा वैसा नहीं है, ठीक है, आप कंफ्यूज मत होइएगा। पहले zerodha में आता है वॉलेट में, वॉलेट से आप क्या जितना भी बैलेंस है आप उसको bank account में विड्रॉ कर सकते हो, zerodha आपका पैसा भेज देगा। ये चीज़ याद रखिए, बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि zerodha में अगर इन्वेस्टमेंट करना है आपको तो सबसे पहले ज्वाइन आपको यहाँ पर एक डीमैट अकाउंट बनाना पड़ता है। तो ये मेरा वेबसाइट है, देख, देख रहे हैं आप यहाँ पर, इस वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर देखिए ज्वाइन zerodha लिखा हुआ है, इसको क्लिक करना है। ठीक है, इसको क्लिक करोगे तो मेरा रेफरल लिंक आपको मिल जाएगा, आप इसके माध्यम से यहाँ पर अपना डीमैट अकाउंट बना सकते हो मेरे रेफरल लिंक से। एक चीज़ मैं बता दूं कि जितने भी शेयर मार्केटिंग रिलेटेड मैं वीडियोस बनाऊं या फिर mutual fund related video video बनाता हूं, ठीक है, तो सभी में जो है आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो अगर, तो उसमें मार्केटिंग रिस्क इन्वॉल्व होता है। तो जितने भी वीडियोस मेरे इस तरह के आएंगे उसमें जो है आप इस चीज़ को समझिएगा कि उसमें केवल बेनिफिट तो हो सकता है लेकिन साथ साथ आपका लॉस भी हो सकता है, वो सिर्फ मार्केट पर डिपेंड करता है। तो कोई कन्फ्यूजन मन में मत रखिएगा। धन्यवाद।